हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला टिंडे। बहुत ही टेस्टी स्पाइसी बन करके तैयार होते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो आप पहले वीडियो को अच्छे से देखिएगा, पूरा वीडियो, फिर आप इस प्रोसेस से बना करके ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना अनुभव कमेंट करके कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। मसाला टिंडे बनाने के लिए मैंने लिया है 400 ग्राम टिंडे। टिंडे को वॉश करके छिलका उतार दिया है और अब हम टिंडे के टॉप और बॉटम कट कर देंगे। और अब हम टॉप की तरफ चाकू डाल करके और गोल गोल होल करेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैंने गोल गोल होल करके जिधर डंडी रहती है उधर के हिस्से पे मैंने किया हुआ है। और अब अंदर चाकू डाल करके हमें स्पेस जगह बनानी है अंदर, तो आराम से हम कट करेंगे और ध्यान रखेंगे कि नीचे ज़्यादा कट ना हो जाए। और अब हम कोई भी चम्मच या चाकू की सहायता से अंदर का जो गूदे थे उसको निकाल करके बाहर करेंगे, जिससे कि अंदर काफ़ी स्पेस होगा और हम मसाला टिंडे के अंदर डाल पाएंगे। इससे कि बहुत ही टेस्टी हमारा मसाला टिंडे बन करके तैयार होगा। टिंडे के अंदर का जितना भी गूदा था वो मैंने निकाल दिया। आप देख पा रहे होंगे काफ़ी स्पेस हो गया है। जो गूदा हमने निकाला है इसको भी हम यूज़ करेंगे, तो आप उसको अच्छे से अलग रखिए और पूरा वीडियो देखते रहिए, फिर आपको पता चलेगा कि हमने कहाँ पे कौन सी चीज़ें कब यूज़ किया है। सारे टिंडे के गूदे निकाल करके हमने टिंडे को तैयार कर दिया। अब हम मसाला तैयार करेंगे जो हम टिंडे के अंदर भरने वाले हैं, उसे रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने पेन गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है, मीडियम फ्लेम रखा है मैंने, और ऐड किया है एक चम्मच ऑयल। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले जो जो हम टिंडे में डालने वाले हैं। तो एक चम्मच जीरा मैंने ऐड किया है, जीरा चटक गया है, बाकी चीज़ें हम ऐड करेंगे। और अब हम फ्लेम लो कर देंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और इसी के साथ हम ऐड करेंगे इसमें प्याज और टिंडे के अंदर का जो हमने गूदा निकाल करके रखा था उसको ऐड करेंगे। और इसी के साथ ऐड करेंगे हम मूंगफली के दाने। और अब हम ऐड करेंगे सूखा नारियल। सभी चीज़ों को अब हम मिक्स करेंगे। इसी के साथ डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। ऐड करेंगे और अब मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए दो मिनट तक पका लेंगे ताकि प्याज और टिंडे के जो गूदा था वो सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट हो चुका है, सब चीज़ सॉफ्ट हो चुका है। अब हम ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले। मैंने लिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया मैंने और इसके साथ ऐड करेंगे हम आधा चम्मच आमचूर पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा खट्टा फ्लेवर आएगा। आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे हम इसमें। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक का इस्तेमाल कीजिए। सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए एक मिनट तक हम और पका लेंगे। सभी चीज़ मिक्स हो चुके हैं और अब हम इन्हें ठंडा करके ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने हल्का दरदरा ग्राइंड किया है, एकदम फाइन पेस्ट रेडी नहीं किया है। हल्का जब हम दरदरा ग्राइंड करते हैं तो मसाले का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक अलग सा फ्लेवर आता है। और अब हम लेंगे टिंडे जो हमने रेडी करके रखा था, उसमें मसाले ऐड करेंगे। जो अंदर हमने स्पेस बनाया था टिंडे को, उसमें मसाले हमें ऐड करना है। तो एक चम्मच मसाले लेंगे और अंदर अच्छे से ऐड करेंगे। थोड़ा सा चम्मच से हम दबा देंगे ताकि ढेर सारा मसाला आए, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अगर हम ज़्यादा मसाला डालेंगे तो। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच एक टिंडे के अंदर मसाला ऐड किया है। इसी प्रोसेस से हम बाकी टिंडे में मसाले ऐड करेंगे। सभी टिंडों में मैंने मसाला ऐड कर दिया है और जो बाकी मसाला बचा हुआ है इसका हम यूज़ बाद में करेंगे। सारे टिंडे तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें पकाने के लिए चलेंगे। तो पकाने के लिए कढ़ाई मैंने गैस पे गर्म होने के लिए रखा है। ऐड किया है दो चम्मच तेल और इसमें हम ऐड करेंगे टिंडे जो हमने मसाले भर करके रेडी किया था। तो एक एक टिंडे को हमें आराम से कढ़ाई के बीचों बीच में रखना है, जहाँ पे ऑयल हमने ऐड किया है वहाँ पे। सारे टिंडे मैंने ऐड कर दिया और अब हम कवर करके चार से पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम लो रखेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, कवर उठाएँगे। टिंडे के अंदर जो हमने मसाला डाला था वो पक गया है, काफ़ी ऊपर आ चुका है और नीचे से भी टिंडे हमारे ब्राउन कलर के हो चुके हैं। टिंडे के अंदर जो भी जूस था वो निकल गया है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। सभी टिंडे को हमने ऑयल से बाहर निकाल लिया है। अब जो बचा हुआ ऑयल है इसी में हम मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले ऐड करेंगे एक चम्मच राई और जीरा। राई और जीरा हमारा चटक चुका है। अब हम ऐड करेंगे मसाला जो हमने टिंडे के अंदर डाला था, उसी मसाले को हम यहाँ पे ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे। लो फ्लेम पे हमें मसालों को पका लेना है। तो मसाले हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी बिल्कुल नहीं होती है, सिर्फ कलर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे जो ग्राइंडिंग जार मैंने ग्राइंड किया था उसमें मसाले लगे हुए थे, तो पानी हम उसमें डाल के और मसाले साफ़ कर लेंगे और फिर उस पानी को हम मसाले में डाल देंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैंने डाल दिया है। मिक्स करते हुए मसाले को थोड़ी देर पका लेंगे। जो हमने पानी ऐड किया है उसको हमें पकाना है। वैसे मसाला हमने पहले ही रोस्ट किया था तो बहुत ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन हमने पानी ऐड किया है तो इस वजह से हम इसे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे और मिक्स करेंगे ताकि पानी जो है अच्छे से सूख जाए।
जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, पानी जो है अच्छे से वो सूख गया है, मसाला हमारा जैसा पहले था वैसे ही हो गया है रेडी एकदम। ऑयल भी काफ़ी मसालों ने छोड़ दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी का यूज़ किया है। और इसी साथ हम इसमें ऐड करेंगे नमक। इससे पहले हमने मसाले में नमक ऐड किया है तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड करना है। मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक का इस्तेमाल कीजिए। मिक्स करेंगे। और अब हम मसाले में ऐड करेंगे टिंडे जो हमने मसाले भर के और डीप फ्राई किया था, उसको लेंगे। एक एक करके हम आराम से ग्रेवी में डालेंगे। सारे टिंडे हमने ऐड कर दिया है और अब हम कैप लगा करके लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि मसाले का फ्लेवर आ जाएगा टिंडे में तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। कैप उठाएँगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मसालों ने काफ़ी ऑयल छोड़ दिया, जो हमने पानी डाला था वो कम हो चुका है। अब हम अब हम सबसे पहले चेक करेंगे कि टिंडे हमारे पक गए हैं कि नहीं, क्योंकि भाई मसाला तो अच्छा दिख रहा है, रेडी हो चुका है एकदम, लेकिन टिंडे को भी चेक करना ज़रूरी है कि पका है कि नहीं। तो एक टिंडे को उठाएँगे और उसमें टूथपिक या फिर चम्मच या नाइफ़ कुछ भी डाल के चेक करेंगे। तो जैसे मैंने टूथपिक डाला, अंदर से बाहर तुरंत आ गए, मतलब कि टिंडे हमारे पक करके एकदम तैयार हो चुके हैं। अब हम सब्जी को सर्व करेंगे। सर्व करने से पहले फ्रेशनेस के लिए मैंने थोड़ी सी हरी धनिया का यूज़ किया है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। फाइनली मसाला टिंडे बन करके तैयार हो चुका है। टोटल मुझे 10 से 12 मिनट का समय लग गया है। अब हम टिंडे को सर्व करेंगे। गाइस, आज का रेसिपी आपको कैसी लगे मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो tara kushwaha फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.